हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Tammos kitchen. और आज हम बनाएंगे ट्रेडिशनल recipe, bachi hui roti ke tukde बनाएंगे आज हम। उसके लिए लिए मैं jowar ki roti है मेरे पास डेढ़, एक और आधी है रोटी। सौ ग्राम लियो मूंगफली, पीनट्स है सौ ग्राम। लाल मिर्च पाउडर लियो मैं आधा चम्मच, हल्दी पाउडर लियो मैंने पाव चम्मच, तीन से चार लिए मैं हरी मिर्ची के टुकड़े, तीन से चार मिर्ची लेके टुकड़े किए मैं उसके, कड़ी पत्ता, एक टमाटर और एक बड़ी प्याज ली हूँ, बारीक चॉप की हूँ प्याज और टमाटर को। रोटी को तोड़ के हम डायरेक्ट डालेंगे मिक्सर के जार में। हमारी रोटी सॉफ्ट है, ज़्यादा कड़क नहीं है। फ्रिज में रखी हुई रोटी थी तो ज़्यादा कड़क नहीं हुई है। अगर रोटी कड़क होती है, फ्रिज के बाहर रखी हुई रोटी कड़क हो जाती है, तो आप उसे थोड़ा भिगो लीजिए, थोड़ा पानी से भिगो कर फिर मिक्सर के जार में डालिएगा। मैं डायरेक्ट डाल रही हूँ। ये मेरी नानी की recipe है, बचे हुए roti ke tukde। अब बहुत कम लोग बनाते हैं। मैं टुकड़े थोड़े पीस लिए हूँ और अब हम मूंगफली पीसेंगे। भून ली हूँ मैं, रोस्ट किए हूँ पीनट्स को। अरे देखिए, ये हमारे टुकड़े ऐसे बारीक किए हैं। हमारी मूंगफली को भी हम उसमें डाल देंगे पिसी हुई। ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, दरदरी रखना है। हमने मूंगफली डाल दिए हैं अभी टुकड़ों में और हम थोड़ा सा पानी लेके इसे भिगोएंगे। भिगोने से पहले मैं मिला लेती हूँ मूंगफली को। जो पिसी हुई मूंगफली है अच्छे से पहले मिला लेंगे और अब थोड़ा सा पानी लेके इसे भिगो देंगे। देखिए इतना पानी ली हूँ, इससे भी कम डालूँगी मैं। पानी डाल के मिला लेंगे और एक साइड में पूरा दबा देंगे। ऐसा दबा के रख देंगे तो थोड़ी फूक जाती है रोटी भी और सॉफ्ट हो जाएगी। तेल डाल रही हूँ मैं एक चम्मच, ये चम्मच से डाली हूँ तेल। तेल को हम पहले गर्म होने देंगे, फिर डालेंगे हम उसमें कड़ी पत्ता, करी लीफ डालेंगे उसमें। अब डालेंगे हम हरी मिर्ची। थोड़ा फ्राई होने देंगे, फिर डालेंगे प्याज। प्याज थोड़ी मैं ज़्यादा ली हूँ, आप भी बनाएंगे तो थोड़ी ज़्यादा डालिएगा।
इसे थोड़ा ब्राउन होने देंगे, हल्का सा कलर चेंज होने देंगे हम प्याज का। ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है प्याज को हमें, हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा तो डालेंगे उसमें हल्दी पाउडर और मिर्ची, लाल मिर्ची पाउडर। इसे भी हम थोड़ा फ्राई होने देंगे, फिर डालेंगे टमाटर। अब डालेंगे हम टमाटर। टमाटर को हम थोड़ा फ्राई होने देंगे, थोड़ा सॉफ्ट होने देंगे टमाटर तेल में। टमाटर को हम पूरा नरम करेंगे तेल में, तब तक हिलाते रहेंगे जब तक टमाटर हमारा सॉफ्ट नहीं होता है, तब तक पकाएंगे टमाटर को हम। चम्मच से थोड़ा दबा दबा के नरम करेंगे, जल्दी नरम हो जाएगा टमाटर। अगर आपको jowar ki roti नहीं आती है तो मेरी रेसिपीज़ देखिए, मैं इसमें jowar ki roti भी बताई हूँ बना के। अब डालेंगे हम roti ke tukde। हम jowar ki roti ke tukde बना रहे हैं। अब तो बहुत कम लोग बनाते हैं ये टुकड़े, लेकिन मैं तो बनाती हूँ कभी-कभी। आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाली हूँ, पाव चम्मच जितना नमक है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। नमक मैं इसलिए थोड़ा ज़्यादा डाली हूँ क्योंकि रोटी में नमक नहीं होता है जवार के। और इसे हम अब पकाएंगे पाँच मिनट। पाँच मिनट में हमारे टुकड़े रेडी हो जाएंगे। अगर आपको jowar ki roti बनाने आती है तो मेरे तरीके से roti ke tukde बनाकर देखिए, बहुत tasty लगते हैं ये roti ke tukde भी। पाँच मिनट हो गए हैं, roti ke tukde हमारे पूरे खुले खुले दिख रहे हैं और सॉफ्ट हो गए हैं। अब मैं निकालती हूँ इसे प्लेट में, बाउल में निकाल कर बता रही हूँ मैं आपको।
ये कढ़ाई में थोड़े से चिपक गए हैं, मैं उसको बाद में निकाल देती हूँ। और ये देखिए हमारे jowar ki roti ke tukde, bachi hui roti की recipe है ये। हम कोई चीज़ वेस्ट नहीं होने देंगे। रोटी भी बच जाती है तो उसकी ऐसी नई recipe बनाकर ट्राई करिएगा, बहुत tasty लगती है। प्लीज़ आप मेरे चैनल पे नए हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट करिएगा। Thank you for watching.